आगरा में सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल सी न्यूज़ के ऐप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें।
थाना कोतवाली कोचा साधुराम में महिला और उसके तीन बच्चों की हत्या के मामले में पुलिस ने मुख्य आरोपी समेत दो लोगों को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया है। अब पुलिस कैंची, लैपटॉप और मोबाइल बरामदगी के लिए हत्या आरोपियों को जेल से रिमांड पर लेगी।
थाना कोतवाली कुचा साधुराम में महिला और उसके तीन बच्चों की हत्या के मामले में पुलिस ने सीतानगर के रहने वाले संतोष राठौर और उसके साथी बीरू को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया है, जबकि फरार चल रहे अंशुल की पुलिस सरगर्मी से तलाश कर रही है। कुचा साधुराम फुलट्टी में 21 जुलाई को रेखा के साथ उसके बेटे टुक टुक पारस और बेटी माही की कैंची से प्रहार कर बेरहमी से हत्या कर दी गई थी। हत्या करने के बाद हत्यारे सकरी गली में आराम से निकल गए थे। पुलिस ने पकड़े गए संतोष और बीरू से पाजेब के साथ सत्ताईस सौ रूपए बरामद कर लिए हैं, लेकिन आला नकब के अलावा अन्य सामान अभी तक नहीं मिला है। पुलिस को साक्ष्य जुटाने के लिए आला नकब और अन्य सामान की जरूरत है। आरोपी सीसीटीवी कैमरे में जाते साफ दिखाई दे रहे हैं, फिर भी साक्ष्य के लिए कैंची, लैपटॉप और मोबाइल की बरामदगी बहुत जरूरी है। पुलिस का कहना है कि कैंची, लैपटॉप, मोबाइल बरामद करने के लिए संतोष राठौर और बीरू को जेल में रिमांड पर लिया जाएगा। रेखा और उसके बच्चों की हत्या करने पर संतोष के परिवार के लोग भी हैरान रह गए। पिता के साथ पत्नी भी संतोष से नफरत करने लगी है। पिता ने पुलिस से साफ बोल दिया है कि अगर संतोष दोषी है तो इस मामले में पैरवी भी नहीं करेंगे। रेखा जिस भाई को राखी बांधती चली आ रही थी वही जान का दुश्मन बन जाएगा, इस बारे में किसी ने सोचा भी नहीं था। हत्या करने के बाद संतोष ने अपना मोबाइल बंद कर लिया था। इस वजह से पुलिस की शक की सुई संतोष की तरफ घूम रही थी। पूछताछ करने पर संतोष ने पहले पुलिस को गुमराह करने का प्रयास किया, लेकिन कड़ाई बरतने पर सब कुछ उगल दिया। सी न्यूज के लिए उमेश शर्मा की रिपोर्ट।